ओम शान्ति आज की मुर्ली है एक तीस बारा बाइस के मिठे बच्चे तुम्हें शिव जेन्ते का त्योहार बड़ी धुमदाम से मनाना है यह तुम्हारे लिए बहुत बड़ा खुशी का देन है सबको बाब का परिचे देना है प्रेशना कौन से बच्चे अपना बहुत बड़ा नुकसान करते है घाटा कब पढ़ता है उत्तर जो बच्चे चलते फिरते पड़ाई छोड़ देते है वे अपना बहुत बड़ा नुकसान करते है बाबा रोज इतने हीरे रतन देते है गुईये पॉइंट सुनाते है अगर कोई रेगुलर नहीं सुनते है तो घाटा पढ़ जाता है नापा सो जाते है स्वर्ग के उची बाश्य ही गवा देते है पद ब्रश्ट हो जाता है गित बजा रहे बाबा रात के राही ठकमत जाना सुभ़ के मंजिल दोर नहीं ओम श्यंति ये रात और दिन मनुश्य के लिए है श्यू बाबा के लिए रात और दिन नहीं है ये तुम बच्चों के लिए है ब्रह्मा की रात ब्रह्मा का दिन गाया जाता है श्यू का दिन श्यू की रात ऐसे कभी नहीं कहा जाता है स्रिप एक ब्रह्मा भी नहीं कहा जाएगा एक की रात नहीं होती है गाया जाता है ब्रामनों की रात तेन ब्रह्मा की रात सु ब्रामनों की रात। ब्रह्मा का दिन सु ब्रामनों का दिन। इसलिए बाबा केते एक की बात नहीं है। तुम बच्चे ब्रह्मा के साथ ब्रामन हो। तुम जानते हो अभी है भक्तिमार्ग का अंत। साथ-साथ घूर अंधेरे का भी अंत है बाब कहते हैं मैं आता ही तब हूँ जबकि ब्रह्मा की रात होती है तुम अभी सबेरे के लिए चलने लग पड़ते हो जब तुम ब्रह्मा की संतान आकर बनते हो तब तुमको ब्रह्मान कहा जाता है ब्रह्मानों की रात पूरी हो फिर देवताओं का दिन शुरू होता है ब्रह्मान जाकर देवता बनेंगे इस यग्य से बहुत बड़ी बदली होती है पुराने दुनिया बदल कर नहीं होती है कल्विग है पुराना यूग, सत्विग है नया यूग फिर त्रेता पचिस प्रतिशत पुराना द्वापार पचास प्रतिशत पुराना यूग का नाम ही बदल जाता है कल्विग को सब पुरानी दुनिया कहेंगे इश्वर कहा जाता है बाप को जो इश्वरी राज्य स्तापन करते हैं बाप कहते हैं मैं कलब कलब संगमीगे आता हूँ टाइम तो लगता है ना यू तो है एक सेकन की बाद परन्तु विकर्म विनाशोने में समय लगता है क्योंकि आधा कलब के पाप सिर पर हैं बाप स्वर्ग रचता हैं तो तुम बच्चे भी स्वर्ग के मालिक तो बनोगे परन्तु सिर पर जो पापो का बोजा है उनको उतारने में टाइम लगता है योग लगाना पड़ता है अपने को आत्मा जरूर समझना है आगे जब बाबा कहिते थे तो जिस्माने बाप याद आता था कहने से बुद्धी उपर चली जाती है दुनिया में और किसकी बुद्धी में यह नहीं होगा की हम आत्मा रूहाने बाप की संतान है हमारा बाप, टीचर, गुरू, तीनों ही रूहाने है याद भी उनको करते हैं यह है पुराना शर्य इनको क्या शुंगार करना है परन्तु अंदर में समझते है अभी हम वनवा में है ससुर घर नई दुनिया में जाने वाले है पिछाडी में कुछ भी नहीं रहता है फिर हम जाकर विश्व के मालिक बनते हैं इस समय सारी पुरानी जैसे सारी पुरानी दुनिया जैसे वनवा में है इसमें रखा ही क्या है कुछ भी नहीं जब ससुर घर था तो हिरे जवरात के मेल थे ससुर घर बाबा किसको कहते हैं स्वर्ग जहां स्वर्ग में हम राज़य में थे तो स्वर्ग के लिए बाबा ससुर घर कहते हैं माल ठाल थे अभी फिर पियर घर से ससुर घर जाना है संगम्योग हम आत्माओं के लिए पियर घर है मदवन हम आत्माओं के लिए पियर घर है और सत्य घम बच्चों के लिए ससुर घर है अभी तुम किस के पास आये हो? कहेंगे बाप दादा के पास बाप ने दादा में प्रवेश किया हैं दादा तो है ही यहां का रहिवासी तो बाप दादा दोनों कमबाइन हैं परंपिता परमात्मा पतित पावन हैं उनके आत्मा अगर स्री कृष्ण में होती वो ज्ञान सुनाती तो कृष्ण को भी बाप दादा कहती कहा जाता, परन्तु स्री कृष्णों को बाप दादा कहना शोक्ता ही नहीं ब्रह्मा ही प्रजापिता गाया हुआ है बाप ने समझाए है यह पाँच जार वर्ष्य का चक्र है तुम बच्चे प्रदर्षने जब दिखाते हो तो उनमें यह भी लिखो की आज से पाँच जार वर्ष्य पहले भी हमने यह प्रदर्षने दिखाई थी और समझाय था कि बेहत बाप से स्वर्ग का वर्षा कैसे लिया जाता है आज से पाँच हजार वर्ष्य पहले मुआफिक फिर से हम त्री मुर्ती शिवजेन्ती मनाते हैं यह अक्षर जरूर डालना पड़े यह बाबा डाइरेक्शन दे रहे हैं उस पर चलना है शिवजेन्ती की तयारी करने हैं नई नई बाद देख मनुशे वंडर खाएंगे अच्छा भबका करना चाहिए हम त्री मुर्ती शिवजेन्ती की चुट्टी ओफिशियल हैं कोई करते हैं कोई नहीं करते हैं तुमारा यह बहुत बड़ा देना हैं जैसे कृचन लोग कृष्मस मनाते हैं बहुत खुशी मनाते हैं अब तुमको यह खुशी मनानी चाहिए सबको बताना है कि हम बेहेत के बाप से वर्षा ले रहे हैं जो जानते हैं वो खुशी मनाएंगे सेंटरस में आपस में मिलेंगे यहां तो सब आना सके हम मनाते हैं जनम दिन शु बाबा का मुरुत्यू तो होना सके जैसे शु बाबा आया है वैसे चले जाएंगे ज्यान पुरा हो गया लड़ाई शुरू हो गई बस इनको अपना शरीर तो है नहीं तुम बच्चों को अपने को आत्मा समझ पूरा देही अभिमानी बनना है इसमें मेहनत लगते हैं सतीग में तो आतम अभिमानी हैं वा अकाले मुर्तियू नहीं होगा यहां बैठे बैठे काल आ जाता हैं हटफिल हो जाता हैं कहेंगे इश्वर की भावी परन्तु इश्वर की भावी नहीं है तुम कहेंगे ड्रामा की भावी ड्रामा में इनका पार्टो एसा था अभी तो है आईरन एज नए दुनिया गोल्डन एज थी सत्वी के मेहल कितने हीरो सत्वी के मेहल कितने हीरो से सजाए भूए होंगे अकिचार धन कोगा परन्तु उनका पूरा रुत्तान तो नहीं कुछ अर्थो केक आदी होती है तो टूट फूट पड़ती है निचे चली जाती है तो इन बातों का बुद्धी से काम लेना है यह खाना बुद्धी के लिए है तुमारी बुद्धी उपर चली गई है रचेता को जानने से रचेना को भी जानते हैं सारे सुरुष्टी का राज बुद्धी में हैं ड्रामा में उचेते उचा हैं भगवान फिर ब्रामा विष्णु शंकर हम इन तीनों का एक्क्यूपेशन बता सकते हैं क्या क्या पारटर हैं जगत अमबा का कितना बड़ा मेला लगता हैं जगत अमबा जगत पिता का आपस में क्या संबंदर हैं यह कोई नहीं जानते क्योंकि यह गुप्त बात हैं मा तो यह बैठी हैं वह थे एडाप्टर की भी इसले चित्र उनके बने हैं उनको जगत अमबा कहा जाता हैं ब्रह्मा के बेटी सरस्वती बल मा का टाइटल दिया हैं परन्तो थी तो बेटी सही करती थी ब्रह्मा कुमारी सरस्वती तुम उनको ममा कहते थे ब्रह्मा को मा कहना शोकता नहीं यह समझने और समझाने में बड़ी रिफाइन बुद्धी चाहिए यह गुई यह बाते हैं तुम किसी के भी मंदिर में जाएंगे तो जट उनका एक्किपेशन जान लेंगे गुरु नानक के मंदिर में जाएंगे तो जट बता देंगे कि यह वह फिर कब आएंगे उन लोगों को कुछ पता नहीं क्योंकि कब कलब के आयू लंबी कर दी हैं तुम वर्नन कर सकते हो बाप कहते हैं देखो मैं तुमको कैसे पढ़ाता हूँ आता कैसे हो स्री कृष्ण की तो बात ही नहीं गीता का पाट करते रहते हैं कोई अठ्रा अध्य याद करते हैं तो उनकी कितनी महिमा हो जाते हैं एक श्लोक सुनाएंगे तो कहेंगे वहां वा इन जैसे महात्मा तो कोई नहीं आजकल तो रिद्धी सिद्धी भी बहुत हैं जादू का खेल बहुत दिखाते हैं दुनिया में ठगी बहुत हैं बाप तुमको कितना से समझाते हैं परन्तु पढ़ने वालों पर मदार हैं टीचर तो एकरस पढ़ाते हैं कोई नहीं पढ़ेंगे तो नापास होंगी यह भी होना जरूर हैं सारी राजदानी स्तापन होने हैं तुम यह ज्ञान स्नान कर ज्ञान का गोता लगाए परिस्तान की परी अर्था स्वर्ग के मालिक बन जाते हो रादिन का फरक है हैं वा तत्व भी सतोप्रदान होने से शरीर भी एक कुरेड बनता है नाचुरल ब्यूटी रहती है वह है इश्वर की स्तापना की हुई भुमी अभी असुरी भुमी है स्वर्ग नर्क में बहुत फरक है अभी तुमारी बुद्धे में ड्रामा की आदी मद्य अन्त का राज बैठा हुआ है नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार बाब कहते हैं अच्छी रिती पुर्शार्थ करो बच्चिया नए नए स्तान पर चक्र लगाने जाती है अगर अच्छी माताई है आदी है तो सर्विस को जमाना पड़े सेंटर पर अगर कोई नहीं आते है तो अपना नुकसान करते है कोई पढ़ने के लिए नहीं आते है तो उसको फिर लिखना चाहिए तुम पढ़ते नहीं हो इससे तुमको बहुत घटा पर जाएगा रोज रोज बहुत गुई पॉइंस निकलते है यह है ही हीरे रतन तुम पढ़ेंगे नहीं तुम नापास हो जाएंगे इतनी उची स्वर्ग की बाश्य ही गवा देंगे मुरली तो रोज सुननी चाहिए एसे बाब को छोड दिया तो याद रखना नापास हो जाएंगे फिर बहुत रोएंगे खुन के आसु बहाएंगे पढ़ाय तो कभी नहीं छोडनी चाहिए बाबा रजिष्टर देखते हैं कितने रेगुलर आते हैं न आने वालों को फिर सावधान करना चाहिए स्रीमत कहिती हैं पढ़ेंगे नहीं तो पद ब्रश्टो हो जाएगा बहुत घाटा पढ़ जाएगा एसे लेखा पड़ी करो तब तुम स्कुल को अच्छी तरव उठा सकेंगे एसे नहीं कोई नहीं आया तो छोड़ दिया टीचर को ओना रहता है कि हमारे स्टूडन जास्ती नहीं पास होंगे तो इज़ जाएगी बाबा लिखते भी हैं तुमारे सेंटर पर सर्विस कम चलते हैं शाय तुम सोते रहते हो अच्छा धार्ना के लिए मुख्य साथ पहली पॉइन इस पुराने शेरिर का शुंगार नहीं करना है वनवा में रव नए घर में चलने की तैयारी करने हैं दुजी पॉइन ज्यानस्नान रोज करना है कभी भी पड़ाई मिस्ट नहीं करने है आज का बर्दान महानता के साथ निर्बानता को धारण कर सर्व का मान प्राप्त करने वाले सुखदाई भव महानता की निशानी निर्मानता है जितना महान उतना निर्मान क्योंकि सदा भरपुर है जैसे रुक्षी जितना भरपुर होगा उतना जुका हुआ होगा तो निर्मानता ये सेवा करती है और जो निर्मान रहता है वो सर्वद्वारा मान पाता है, जो अभिमान में रहता है उनको कोई मान नहीं देता, उससे दूर भागते हैं, जो निर्मान है वे सुखदाई होंगे, उनसे सभी सुख की अनुभूती करेंगे, सभी उनके समेप आना चाहेंगे, सलोगन उदाशी को तलाग देने के लिए, खुश्यों का खजाना सदा साथ रखो, अच्छा, फिर मातेश्वरीजे के मधूर महावाक्या, गित, ने नहीन को राह दिखाओ प्रभू, अब यह जो मनुशे गित गाते हैं, ने नहीन को राह बताओ, तो गोया राहा दिखाने वाला एकी परमात्मा थरा, तबी तो परमात्मा को बुलाते हैं, और जिस समय कहते हैं, प्रभू राहा बताओ, तो जरूर मनुश्य को राहा दिखाने के लिए, खोद परमात्मा को निराकार रुप से, साकार रुप में अवश्य आना पड़ेगा, तबी तो स्तुल में राहा बताएगा, आने विगर राहा तो बताना सकेंगे, सब मनुश्य जो मुंझे हुए हैं, उन मुंझे हुए को राहा चाहिए, इसलिए परमात्मा को कहते ने न हीनो को राहा बताओ प्रभू, इसको ये फिर खिवया भी कहा जाता है, जो उस पार अत्वा इन पास्तत्व की जो बनी हुई सुरिष्टी है, इससे पार कर उस पार अर्थात पास्तत्व से पार जो छेट्वा तत्व अखंड जोती महा तत्व हैं, उसमें ले चलेगा, तो परमात्मा भी जब उस पार से इस पार आवे, तभी तो ले चलेगा, तो परमात्मा को भी अपने दाम से आना पड़ता है, तभी तो परमात्मा को खिवया कहते हैं, वहीं अम बोड को आत्मा रुपी नाव को पार ले चलता है, अब जो परमात्मा के साथ योग रखता है, उनको साथ ले जाएगा, बाकी जो बचे जाएगे, वे धरमराज की सज्जाये खाकर, बाद में मुक्त होते हैं, काटो की दुनिया से ले चलो फोलो की छाओ में, अब यह बुलावा स्री परमात्मा के लिए कर रहे हैं, जब मनुश्य अति दुखी होते हैं, तो परमात्मा को याद करते हैं, परमात्मा इस काटो की दुनिया से ले चलो फोलो की छाओ में, इससे सिदहे की जरूर ओ भी कोई दुनिया हैं, अब यह तो सभी मनुश्य जानते हैं, कि अब का जो संसार हैं, वो काटों से भरा हुआ हैं, जिस कारण मनुश्य दुख और अश्यानती को प्राप्त कर रहे हैं, और याद फिर फोलो की दुनिया को करते हैं, तो जरूर ओ भी कोई दुनिया होगी, जिस दुनिया के संसकार आत्मा में बरे हुए हैं, अब यहां तो हम जानते हैं कि दुख और श्यानती यह सब कर्म बंधन का इसाब किताब हैं, राजा से लेकर रंक तक हर एक मनुश्य मात्र इस इसाब में पूरे जक्ड़े हुए हैं, इसलिए परमात मा तो खुद कहता हैं, अब का संसार कलियो गए हैं, तो ओ सारा कर्म बंधन का बना हुआ हैं, और आगे का संसार सत्युक था, जिसको फूलो की दुनिया कहते हैं, अब ओहे कर्म बंधन से रहित, जिवन मुक्त देवी देवताओ का रज्य, जो अब नहीं हैं, अब यह जो हम जिवन मुक्त कहते हैं, तो इसका मतलब यह नहीं कि हम कोई देव से मुक्त थे, उन्हों को कोई देह का भान नहीं था, मगर वो देह में होते हुए भी दुख को प्राप्त नहीं करते थे, गोया वा कोई भी कर्मबंधन का मामला नहीं हैं, ओ जिवन लेते, जिवन छोडते, आदी मद्य अंत सुख को प्राप्त करते थे, तो जिवन मुक्त का मतलब है, जिवन होते कर्मातित, अब यह सारी दुनिया पाच विकारों में पुरी जक्ड़ी हुई है, मानों पाच विकारों का पूरा-पूरा वास है, परन्तों मनुष्य में इतनी ताकत नहीं हैं, जो इन पाच भुतों को जीत सके, तबी परमात्मा खुद आकर हमें पाच विकारों से चुड़ाते हैं, और वविश्य प्रालब्ध देवी देवतापत प्राप्त कराते हैं,